नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। शुरू करते हैं 6 जनवरी 2023 दिन शुक्रवार का पंचांग। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रतिदिन पंचांग की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं 6 जनवरी का पंचांग। दिनांक है 6 जनवरी 2023, दिन है शुक्रवार, शक संवत 1944, विक्रम संवत दो हजार उन्यासी, कलयुग का वर्ष है 5123, माह है पौष, दृक ऋतु है शिशिर और दृकायन है दक्षिणायन। सूर्योदय होगा सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम के पांच बजकर उनतालीस मिनट पर। चंद्रोदय होगा शाम के पांच बजे और चंद्रास्त नहीं है। ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा सुबह पांच बजकर छब्बीस मिनट से छह बजकर बीस मिनट तक। प्रातः संध्या का समय रहेगा सुबह पांच बजकर तिरपन मिनट से सात बजकर पंद्रह मिनट तक। गोधूली मुहूर्त का समय रहेगा शाम के पांच बजकर छत्तीस मिनट से छह बजकर चार मिनट तक। साय संध्या का समय रहेगा शाम के पांच बजकर उनतालीस मिनट से सात बजे तक। निशिता मुहूर्त का समय रहेगा रात के बारह बजे से बारह बजकर चौवन मिनट तक। पक्ष है शुक्ल, तिथि है पूर्णिमा। सात जनवरी की सुबह चार बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। उसके पश्चात प्रतिपदा तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र है आर्द्रा, रात के बारह बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। उसके पश्चात पुनर्वसु नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। योग है ब्रह्म, सुबह आठ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। उसके पश्चात इंद्र योग आरंभ हो जाएगा। प्रथम करण है विष्टि, दोपहर तीन बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। द्वितीय करण भव, सात जनवरी की सुबह चार बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। चंद्रमा रहेंगे मिथुन राशि में, सूर्य रहेंगे धनु राशि में, सूर्य नक्षत्र रहेगा पूर्वाषाढ़ा। दिशा शूल है पश्चिम दिशा, इसलिए पश्चिम दिशा की यात्रा पर जाने से पहले घर से जौ खाकर निकले। राहु का वास रहेगा दक्षिण पूर्व कोण पर। नक्षत्र शूल नहीं है, शिव का वास रहेगा शमशान में। सात जनवरी की सुबह चार बजकर सैंतीस मिनट तक, उसके पश्चात गौरी के साथ रहेगा। अग्नि का वास रहेगा पाताल में। सात जनवरी की सुबह चार बजकर सैंतीस मिनट तक, उसके पश्चात पृथ्वी पर रहेगा। शुभ मुहूर्त इस प्रकार रहेंगे। अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा दोपहर बारह बजकर छह मिनट से बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक। अमृतकाल का समय रहेगा दोपहर एक बजकर चार मिनट से दो बजकर इक्यावन मिनट तक। विजय मुहूर्त का समय रहेगा दोपहर दो बजकर ग्यारह मिनट से दो बजकर बावन मिनट तक। साथ ही शुभ योग बन रहा है सर्वार्थ सिद्धि योग, रात के बारह बजकर चौदह मिनट से सात जनवरी की सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। अशुभ मुहूर्त इस प्रकार रहेंगे। राहुकाल का समय रहेगा सुबह ग्यारह बजकर नौ मिनट से बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। गुलिक काल का समय रहेगा सुबह आठ बजकर तैंतीस मिनट से नौ बजकर इक्यावन मिनट तक। यमगंड का समय रहेगा दोपहर तीन बजकर तीन मिनट से चार बजकर इक्कीस मिनट तक। भद्रा लग रही है सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर तीन बजकर चौबीस मिनट तक। छह जनवरी को है शाकंभरी पूर्णिमा, पौष पूर्णिमा व्रत और पौष पूर्णिमा। तो ये थी जानकारी 6 जनवरी के पंचांग की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।